Hello friends, welcome to our YouTube channel Dhanraj Shorthand Academy steno classes. दोस्तों, आज का हमारा Dictation है आनन्द आशुलिपि मासिक पत्रिका प्रतिलेखन संख्या उन्नीस व बीस, गति सौ शब्द प्रति मिनट। Dictation स्टार्ट होगी पाँच सेकंड बाद। स्टार्ट। अध्यक्ष महोदय, उन टिप्पणियों में कुछ उचित मांगे तो है, लेकिन कुछ ऐसे भी प्रस्ताव हैं जिन्हें स्वीकार करना बहुत ही कठिन होगा विराम। अगर मैं एक उदाहरण दूं तो उनमें वहाँ इस्पात का एक कारखाना लगाने की मांग की गई है विराम। अब यहाँ मुझे इस्पात संबंधी अर्थव्यवस्था के ब्यौरे में जाने की आवश्यकता नहीं है विराम। लेकिन अगर खनिज, लोहे और कोयले के भंडारों से हजारों मील की दूरी पर कोई इस्पात कारखाना लगाया जाए तो इस्पात तैयार करने में पर्याप्त लागत लगेगी और अन्य व्यावहारिक कठिनाइयाँ आएंगी और मुझे संदेह है कि कोई भी सरकार ऐसा प्रस्ताव स्वीकार करेगी विराम। यह भी शिकायत की गई है कि हम गुजरात में तेल की खोज के मामले में धीमी गति से काम कर रहे हैं विराम। यह बहुत ही अनुचित शिकायत है। मैं माननीय मंत्री यहाँ बैठे हैं और मुझे कोई संदेह नहीं कि वह इस विषय पर पहले बोल चुके हैं तथा सदन को पता है कि गुजरात से लगने वाले समुद्र तटीय क्षेत्र में तेल कूपों की खुदाई के लिए विस्तृत बातचीत चलती रही है विराम। मुझे विश्वास है कि गहरे समुद्र में तेल की खोज संबंधी प्राथमिक कार्रवाई किसी भी दिन प्रारंभ हो सकती है विराम। जैसा कि राष्ट्रपति के अभिभाषण में ठीक ही कहा गया है, हमें आत्मनिर्भरता की ओर ले जाने में इस्पात के बाद तेल का ही स्थान है विराम। पैरा। माननीय सदस्य ने इस सदन को उचित ही उच्चतम न्यायालय के बारे में गैर जिम्मेदाराना ढंग से कुछ कहने के प्रति सावधान किया है। अभी अभी मेरी उपस्थिति में भी कई सदस्यों ने इस विषय को थोड़ा बहुत उठाया है विराम। मैं नहीं समझती कि इस सदन का या सदन से बाहर का कोई भी व्यक्ति उच्चतम न्यायालय के नाम को हल्के ढंग से किसी प्रसंग में लेना चाहेगा विराम। आखिरकार यह।
बात भली भांति मानी जाती है कि हमारे लोकतंत्र का एक स्तंभ स्वतंत्र न्यायपालिका है। विराम। यह आरोप लगाया गया है कि उच्चतम न्यायालय द्वारा बैंकों के राष्ट्रीयकरण के बारे में निर्णय के बाद मैंने उसके संबंध में निंदात्मक बातें कही। विराम। मुझे यह बात बिल्कुल स्पष्ट रूप से कहने की अनुमति दें कि मैंने ऐसा कुछ नहीं किया। विराम। इसके विपरीत मैंने इस बात के महत्व पर बल दिया कि उच्चतम न्यायालय के निर्णय का पूरी तरह से अध्ययन किए बिना और उसे कुछ भी न कहा जाए और उसके बाद मैंने उस संबंध में कुछ भी नहीं कहा। विराम। अध्यक्ष महोदय, कुछ माननीय सदस्यों, वास्तव में कई माननीय सदस्यों ने पश्चिम बंगाल तथा देश के अन्य भागों में बढ़ती हुई हिंसा की चर्चा की है। विराम। राष्ट्रपति ने अपने अभिभाषण में कुछ अतिवादी राजनैतिक दलों द्वारा जो तोड़फोड़ के उद्देश्य को लेकर सक्रिय हैं, हिंसा को लगातार सहारा लेने पर चिंता व्यक्त की है। विराम। हिंसा से और हिंसा उत्पन्न होती है, उसका मूल चाहे कुछ भी क्यों न हो, सांप्रदायिकता या प्रादेशिकता अथवा आर्थिक एवं राजनीतिक स्थिति में नहीं समझती कि कभी भी किसी भी प्रकार की हिंसा का कोई औचित्य हो सकता है, लेकिन इस समस्या को सुलझाने के लिए समाज के सभी वर्गों को सहयोगपूर्वक प्रयास करना होगा। विराम। हिंसा का विरोध करने के लिए हमें अपनी जनता को मजबूत बनाना होगा। विराम। एक माननीय सदस्य के प्राय परस्पर विरोधी कथनों पर मुझे कुछ आश्चर्य हुआ। विराम। एक ओर तो हमें बंगाल सरकार के मामले में कोई हस्तक्षेप नहीं करना चाहिए और दूसरी ओर वहां जो कुछ हो रहा है उसके बारे में कुछ करना चाहिए। विराम। अब महोदय, ये दोनों बातें एक साथ कर सकना संभव नहीं है। विराम। ऐसी परिस्थिति में जिम्मेवारी राज्य सरकार की होती है। विराम। यह जो सरकार की संघटक पार्टियों की जिम्मेवारी है कि वे स्वयं कोई कार्रवाई करें और साथ ही ऐसा जनमत तैयार करें जिससे ऐसी हिंसा को सहन न किया जाए। यह सहन न किया जाए कि मुट्ठी भर लोग कानून की उपेक्षा कर मनमानी करें, जिससे न केवल जान माल की हानि हो बल्कि बहुसंख्यक जनता का दैनिक जीवन भी अस्त व्यस्त हो जाए विराम। जब ऐसा होगा तभी विध्वंसकारी और अराजक समूहों को यह एहसास कराया जा सकेगा कि हिंसा लाभप्रद नहीं होती विराम। आज मैं आर्थिक विकास के क्षेत्र की चर्चा करना चाहूँगी। विपक्ष के मेरे माननीय मित्र ने यह विचार व्यक्त करना चाहा है कि आर्थिक स्थिति आशाप्रद नहीं है। दूसरी ओर अन्य माननीय सदस्यों ने इसके विपरीत वजह कही है विराम। मुझे इस कथन पर कोई आश्चर्य नहीं हुआ है कि राष्ट्रपति महोदय ने जो प्रगति दर्शाई है वह भ्रामक है विराम। राष्ट्रपति के अभिभाषण में केवल हमारी प्रगति की विशिष्ट बातों को प्रस्तुत करने की कोशिश की गई है और तात्कालिक भविष्य के लिए प्रवृत्तियों का संकेत किया गया है विराम। कृषि क्षेत्र में जो प्रगति हुई है वह हर कोई स्वयं देख सकता है। मैं इस प्रगति को बढ़ा चढ़ाकर नहीं रखती हूँ। इसमें मैंने विशेष सावधानी बरती है पूर्ण विराम। तो कैसी लगी आप सभी को डिक्टेशन कमेंट बॉक्स में कमेंट करें और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद।